आज मैंने इस पोस्ट में भारत के बारह सबसे प्रसिद्ध मंदिर के बारे में बताया है, जहां हर साल लाखों करोड़ों श्रद्धालु दर्शन करने और अपनी मनोकामना पूर्ति हेतु विनती करने जाते हैं। अगर आप भी मंदिरों में जाना और देवी देवताओं का दर्शन करना पसंद करते हैं तो आपको भी भारत के बारह सबसे प्रसिद्ध मंदिर में जाना चाहिए, जो मैंने बताया है। आइए विस्तार से जानते हैं भारत के बारह सबसे प्रसिद्ध मंदिर के बारे में। एक, दिल्ली अक्षरधाम मंदिर। यह मंदिर विश्व के विशालकाय मंदिरों में से यह एक है। इसका विशाल आर्किटेक्चर इसके इतिहास को बयां करता है। अक्षरधाम या स्वामीनारायण अक्षरधाम मंदिर एक हिंदू मंदिर है और भारत के नई दिल्ली में स्थापित साहित्यिक सांस्कृतिक स्थान है। यह मंदिर दिल्ली अक्षरधाम या स्वामीनारायण अक्षरधाम के नाम से भी जाना जाता है। इस मंदिर में लाखों हिंदू साहित्यों और संस्कृतियों और कलाकृतियों को मनमोहक अंदाज में दर्शाया गया है। दो, Vaishno Devi Mandir. जम्मू कश्मीर के कटरा से करीब 18 किलोमीटर दूर स्थित माता वैष्णो मंदिर भारत के सबसे प्रसिद्ध हिंदू मंदिरों में से एक है। नवरात्रि के समय इस मंदिर में लाखों श्रद्धालु माता के दर्शन करने आते हैं। आपको बता दें कि कुछ साल पहले माता वैष्णो देवी मंदिर तक जाने के लिए कटरा से पैदल ही जाना पड़ता था, लेकिन वर्तमान में माता वैष्णो देवी मंदिर जाने के लिए घोड़ा, पालकी, बैटरी कार और हेलीकॉप्टर की सुविधा भी उपलब्ध कराई गई है। तीन, Tirupati Balaji Mandir, आंध्र प्रदेश। भारतीय राज्य आंध्र प्रदेश में स्थित यह तिरुपति बालाजी मंदिर भगवान विष्णु जी को समर्पित है। भारत के इस मंदिर में प्रत्येक वर्ष करोड़ों लोग दर्शन करने और अपनी मनोकामना पूर्ति हेतु विनती करते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भगवान विष्णु जी का यह मंदिर भारत के सबसे धनी मंदिरों की सूची में भी शुमार है। चार, जगन्नाथ मंदिर पुरी। भारत के उड़ीसा राज्य के पुरी शहर में स्थित चार धामों में से एक जगन्नाथ मंदिर भगवान विष्णु को समर्पित है। यह मंदिर अपने रथ यात्रा के लिए काफी मशहूर है। जगन्नाथ मंदिर में हर साल होने वाले रथ यात्रा में लाखों श्रद्धालु देश के विभिन्न क्षेत्रों से सम्मिलित होते हैं। पाँच, काशी विश्वनाथ मंदिर वाराणसी। धरती की सबसे पवित्र नदी गंगा के तट पर स्थित यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है, जहां देश के कोने-कोने से करोड़ों लोग भोलेनाथ की दर्शन करने के लिए जाते हैं।
भगवान के बारह ज्योतिर्लिंगों में शुमार इस मंदिर को विश्वेश्वर मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। छह Somnath Mandir. गुजरात के कपिला, हिरण और सरस्वती इन तीनों नदियों के संगम वाले तट पर बसा यह मंदिर भी भगवान शिव को समर्पित है। साथ ही यह मंदिर भगवान भोलेनाथ के बारह ज्योतिर्लिंगों में भी शामिल है। इस प्राचीन मंदिर के महत्व को आप वेद और पुराण जैसे ग्रंथों से भी जान सकते हैं। सात रामेश्वरम मंदिर। तमिलनाडु के रामेश्वरम नामक शहर में स्थित यह मंदिर भगवान भोलेनाथ को समर्पित बारह ज्योतिर्लिंगों में भी शामिल है, जिसे रामनाथ स्वामी मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। भगवान शिव का ये वही मंदिर है जब श्री राम जी ने लंका जाने के लिए पुल का निर्माण करने से पहले भगवान शिव का शिवलिंग बनाकर उनकी पूजा अर्चना की थी। आठ श्री सिद्धि विनायक गणपति मंदिर। मुंबई में स्थित इस मंदिर में प्रत्येक दिन भगवान श्री गणेश जी से दर्शन करने हजारों की संख्या में श्रद्धालु आते हैं। विट्ठू और देवबाई पाटिल के द्वारा इस मंदिर का निर्माण 1801 में करवाया गया था। गणेश जी के इस मंदिर से महाराष्ट्र के लोगों का काफी आस्था जुड़ा हुआ है। नौ Brahma Mandir Pushkar. राजस्थान के पुष्कर शहर में स्थित ब्रह्मा जी का यह मंदिर पूरी दुनिया का एकमात्र मंदिर है। पुष्कर झील की किनारे स्थित इस मंदिर के पीछे एक काफी दिलचस्प कहानी जुड़ी हुई है। पुष्कर में हर साल एक मेला भी लगता है, जिसमें लाखों लोग सम्मिलित होते हैं। दस कामाख्या देवी मंदिर। असम के गुवाहाटी में स्थित माता सती के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक यह मंदिर भारत में काफी प्रसिद्ध है। तांत्रिक लोगों का इस मंदिर से काफी आस्था जुड़ा हुआ है और उनका कहना है कि कामाख्या माता हमारी सभी मनोकामनाएं पूरी करती है। माताजी से दर्शन करने के लिए देश के विभिन्न शहरों से आने वाले पर्यटकों की संख्या हर साल लाखों में होती है। ग्यारह केदारनाथ मंदिर। उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले में स्थित केदारनाथ मंदिर साल में सिर्फ छह महीने ही खुला रहता है, लेकिन इसी छह महीने में इस मंदिर में विराजमान भगवान शिव के दर्शन करने हर साल करोड़ों लोग जाते हैं। इस मंदिर के बंद होने के कुछ ही दिनों बाद इसके दोबारा खुलने का इंतजार लाखों श्रद्धालु ऐसे करते हैं, जैसे कि इस मंदिर में जाकर भगवान शिव का दर्शन करना ही उनका मंजिल है और वे लोग इस मंजिल को पाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं।
आपको बता दें कि केदारनाथ मंदिर पंच केदार, चार धाम और भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में भी शामिल है। बारह बद्रीनाथ मंदिर, उत्तराखंड। भगवान विष्णु जी को समर्पित यह मंदिर छोटी और बड़ी दोनों चार धामों में शामिल है। भगवान विष्णु जी के इस मंदिर से सिर्फ उत्तराखंड के ही नहीं बल्कि देश के विभिन्न क्षेत्रों के श्रद्धालुओं का आस्था जुड़ा हुआ है। यही कारण है कि इस मंदिर में हर साल लाखों लोग दर्शन करने जाते हैं। आशा है कि भारत के बारह सबसे प्रसिद्ध मंदिर के बारे में जानकर आपको अच्छा लगा होगा। इस वीडियो से संबंधित आप अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। धन्यवाद।